नमस्कार दोस्तों एक वाग फिर से स्वाग आते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर तो फैंड्स जैसा कि आपको पता हैं कि हमने अपने चैनल पर RRB, ALP और टेक्नी से इनकी क्लासिस स्टार्ट कर दी है और सबसे पहले हमने जो क्लासिस स्टार्ट की थी वो इंजिनीर ड्रोइंग की स्टार्ट की थी और आज भी हम जो क्लास लेके आया हैं फैंड्स वो इंजिनीर ड्रोइंग की लेके आया है और आज की क्लास आपकी क्लास नमबर 13 है यानि इससे पहले हमने अपनी 12 class complete कर ली है जो कि most important topic जो ALP के exam में पूछी जाते हैं उनके बारे में हमने अभी तक 12 classes में friends discuss कर लिया है तो अगर आप पहली बार इस class को देख रहे हैं तो मेरी आपसे request है कि एक बार आप उस playlist को जरूर जा के दिखे जिसमें मैंने 12 classes complete करा दी है आपके exam के लिए most important रहेंगी friends क्योंकि मैंने उसमें बहुत ही important topic discuss किये थे उस playlist की जो link है वो आपको वीडियो के discussion मिल जाएगी तो एक वाज जरूर चेक कीजिए वहां से जाकि आप लोग तो आज की class जो हमारी रहने वाली है उसका topic का नाम है lettering and numbering अच्छरांकन एवं सेंक्यांकन देखो class को start करने से पहले आप सभी लोगों के मन में एक doubt आ रहा हुआ कि sir आपने बहुत late class start की आप लोग comment भी कर रहे हैं कि sir class क्यों नहीं आ रही है तो इन सब के पीछे जो reason of ends वो हम class के end में discuss करेंगे सबसे पहले जो हमने topic आज उठाया है उसको cover करते हैं अच्छे जी समझना ठीक है वीडियो को बिल्कुल end तक देखना है एक एक चीज को अपनी notebook में इनको लिख लेना क्योंकि हर point आपके exam के point of view से बहुत ही important रहने बाला है ठीक है और बागी जितना भी discussion है class कैसे आई हैं क्यों नहीं आ रही है लेट कैसे हो रही है वो हम सब class के end में discuss करेंगे विजलिए प्रेंड आज की class को हम लोग start करते हैं तो जैसा कि आपको दिख रहा है कि आज हम discuss करने जा रहे है lettering and numbering यानि अच्छरांकन एम संक्यांकन देखें इंजीनियर ड्रोइंग में क्या होता है कि हमारे पास drawing sheet आ गई हमने drawing बना ली ठीक है drawing बनाने के बाद हमें उसमें लिखना पड़ता है जैसे कि मैंने आपको पहले जब drawing sheet के बारे बताया था तो मैंने आपको एक title block पड़ाया था तो title block में friends हम कुछ number लिखते हैं ठीक है ना यानि number यानि इसके लिख रहे हैं तो वहापर हमें numbering करनी पड़ेगी अपना नाम लिख रहे हैं तो महापर हमें lettering करनी पड़ेगी ठीक है तो इनका भी एक अपना क्या होता है dimension होता है लिखने का तरीका होता है engineer drawing में और यहां से आपके question आपके exam में पूछे जाएंगी ठीक है engineer drawing में अकर हमें कोई lettering लिखनी है या numbering लिखना है तो किस तरीके से हम लिखते हैं उनके rules क्या क्या होते हैं वो आज की class में हम लोग discuss करेंगे इनसे 2-3 question आपके exam में पूछे जाते हैं और हर point आपके लिए important है तो आप note जरूर करते रहिए क्योंकि exam time पे आप इनको इनको रिवीजन करके चले जाना आपका AP question नहीं चूटेगा तो चलिए दोस्तों start करते हैं देखिए सबसे पहले अच्छरांगन एवं संक्यांगन क्या होता है यह समझ में आ गया कि हम engineer drawing में lettering ये numbering क्यों पढ़ रहे है because जब हमारे पास drawing seat होती है हम कोई मानलो नाम लिखना है ठीक है न हमने जो drawing मना है उसका नाम लिखना है तो उसका एक तरीका होता है engineer drawing में ऐसे नहीं कि अपनी मन से जो आया और उसी size में लिख दिया तो वो engineer drawing में गलत माना जाता है ठीक है तो कहने का मतलब यह है कि जैसे आपकी ABCD है एक्जाम में question पूची जाते है ठीक है तो पहला point मैंने यहाँ पर लिखा है very important है यहाँ से कई बार आपका question पूचा गया है question क्या पूचा गया है कि lettering में BIS के अनुसार तिरचे अच्छरों के लिए माना code कितने डिगरी का होता है 75 डिगरी का ठीक है ना जो तिरचे अच्छर आपने लिखे हुए बहुत सारी जगवों पर देखे होंगे friends जैसे आपको यहाँ पर यह लिखाई पढ़ रहा है देखेए A, B, C, D जो मैंने लिखाए alphabet लिखे हैं यह आपको अपने एक्से से थोड़े जुके हुए दिखाई पढ़ रहे होंगे ठीक है यहाँ फिर आपने भी इसका कोई practical करने की जुरूत नहीं है आपने भी छोटे पर अपने ड्राइंग में कुछ तिरचे अच्छर बनाए भी होंगे ठीक है तो वो जो तिरचे अच्छर जुके हुए होते हैं उनका एक अपना specific angle होता है ठीक है BIS के अनसार BIS का मतलब क्या होता है Bureau of Indian Standard मैंने आपको समझाया था कि Engineer Drawing में जितनी भी Dimensioning होती है उनको decide करने का जो जिम्मेदारी होती है वो इसकी होती है BIS की ठीक है तो BIS के अनसार अगर हमें Engineer Drawing में कोई भी अच्छर तरिचा बनाना है तो उसको बनाने के लिए कितने degree angle पर हमें से जुकाना पड़ता है ये question आपके exam में कई वार उचा गया है तो आपको याद रखना है उसको हम कितने degree पर जुकाते हैं 75 degree पर ठीक है ना जब भी वो जुका हुआ होगा तो 75 degree पर जैसे for example जैसे मैं देखो यहाँ पर B बना रहा हूँ ये देखे B अपने axis पर क्या है जुका हुआ है ठीक है कि ये दोनों angle के कितने को होते हैं 75 degree की तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो तिरिछे angle होते हैं उनको हमें कितने degree पर जुखाना पड़ता है तो आपको या रखना है 75 degree पर जुखे हुए होने चाहिए हो ठीक है तो पहला इंजिनियर ड्रोइंग में हम जो अच्छा रांकन करते हैं वो कितने तरीके से करते हैं ठीक है सीधा question कुछ लिया जाएगा कि अच्छा रांकन कितने तरीके से इंजिनियर ड्रोइंग में किया जाता है ठीक है उन दोनों के नाम याद रखने है पहला होता है single stroke letters ठीक है औ आप इन दौनों में फर्ग क्या होता है यह होते क्या है देखिए मैंने आपर इंग्लिस में नाम लिखा है इनका हिंदी में भी नाम ये है single मतलब एक एक stroke letter double मतलब दो इस ट्रॉक लेटर ठीके तो आप ये और यह यह वैसा बिल्कुल नहीं हो ठीक है तो आपको आपको अचशे समझना है यहां से आपके कुष्चन आपके पूंचा जाएगा तो दीखे सबसे पहले सिंगल यह कि спокой के बारें समझते है single stroke letter क्या होता है पहला point दिया है यह है अच्छर का simplest form होता है यानि कोई भी अगर आप lettering कर रहे हो तो उसकी जो सबसे simplest form होती है उसको हम single stroke कहते हैं कहने का मतलब यह है कि जो आप generally अपने हाथ से अभी यह से present में बैठे हो अपने notebook पर लिख रहे हो गए जैसे आपने लिखा single stroke letter तो आपने जो लिखा है ना फ्रेंड वो single stroke letter में लिखा अ ही लिखा है जनररली जो हम अपने लाइफ वो सिंगल stroke letter होते हैं यानि कि single stroke letter एक तरीके से सब्से simplest form होता है या हमने ऐसी free hand से लिखती है तो यह हमारा single stroke letter है ठीक है न क्योंकि यह एकदम simplest form है इसमें ना कोई हमने dimension गी है कुछ भी नहीं किये तो simplest form होती है उसी को हम क्या बोलते है single stroke letter तो question अगर आप से पूछे जाए कि letter की सबसे simplest form कौन सी होती है तो आपका answer होगा single stroke letter उसके बाद दूसरा point आपके आ रखना है इसमें सभी अच्छरों की मोटाई समान होती है यानि कि single stroke में आप जितने भी letter लिखोगे friends engineer drawing में उन सब की जो मोटाई या फिर thickness कैसी होती है same होती है ऐसा नहीं है कि आप एक बहुत ज़्यादा थिक कर रहे हो और दूसरी letter को बिल्बकुल पतला बना रहे हो ठीक है तो ऐसा नहीं होना चाहिए जब भी आप single stroke में कोई भी letter लिखोगे तो सभी letter की जो मोटाई ये thickness है वो कैसी होनी चाहिए same उसके बाद तीसरा very very important point इसे आप important डाल लेना यहां से कई बार question आपका पूचा गया है पूचा गया है कि इसमें अच्छरों का जो अनुपात होता है वो 7 अनपाद 4 और 7 अनपाद 5 होता है ठीक है अब यह अनपाद क्या होता है 7 अनपाद 4 क्या होता है 7 अनपाद 5 क्या होता है तो देखें मैंने नीचे समझाया है 7 अनपाद 4 यह अनपाद होता है किसका है तो यह अनपाद होता है H और W एक मतलब क्या होता है उचाई और हैट और विट्त का जो अनुपात होता है सिंगल इस्ट्रॉक लेटर में वह फ्रेंट्स होता है अगरा आपको सिंगल स्ट्रॉक से कुछंद देगा तो यहीं से देगा परसंट आप लिख लीजिए कुछन में यह पूछेगा कि single stock letter में letter की height कितनी होती है या height और width का ratio क्या होता है तो आपका answer होगा semi ratio 4 अगर semi ratio 4 option में नहीं है तो semi ratio 5 होगा इन दौना में से कोई एक आपको जरूर देगा तो height और width का ratio होता है वो 7 और 4 या 7 और 5 होना चाहिए अगर आपको इस समझ में नहीं आया कोई दिखते नहीं है यहाँ पर आप समझ जाओगा example दियान से दिखना जैसे मैंने यहाँ पर देखो दीन अच्छा लिखे A, B और E इनको मैंने single stock letter में लिखा है आपको कैसे पता चला कि सरह यह single stock letter में है तो देखे दियान से इस जो अच्छर हमने यह लिखा है इस अच्छर की जो यह लंबाई है यह height है friends वो कितनी है साथ ठीक है और इस letter की जो चौड़ाई है वो कितनी है friends चार ऐसी देखे ए है इस letter की जो लंबाई है यह height है वो कितनी है 7 और इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है 4 तो जिस लेटर के भी height 7 और चौड़ाई 4 या 5 होती है तो वो सारे letter single stroke letter कहलाते है ठीक है तो इस पूरे topic में सबसे important point आपका यह है कि single stroke letter में जो letters होते हैं उनकी height और width का ratio कितना होता है तो आपका answer होगा 7 ratio 4 या 7 ratio 5 ठीक है और यह ratio होता क्या है तो मैंने आपको समझा दें से B है तो इस B की अगर अगर आपको single stroke में लिखना है तो इसकी लंबाई कितनी रखनी पड़ेगी 7 mm और इसकी चौड़ाई कितनी रखनी पड़ेगी 4 रख लो या फिर 5 mm रख लो ठीक है ना तो अगर आपने लंबाई 7 mm कर दी और चौड़ाई 5 mm कर दी तो यह single stroke letter बन जाएगा आपका clear हुआ तो कहने का मतलब यह है कि अगर आप एक ची दिखो तो लंबाई जादा है और चौड़ाई कम है ठीक है यानि अच्छर एक तरीके से पतला बनेगा आपका ज्यादा मोटा नहीं बनेगा ठीक है ना तो इस वैसे जो single stroke letter होते हैं उनको simplest form कहा जाता है सभी अच्छरों की मोटा ही समान होती है साथ ही साथ इसमें जो उच्छाई और चोड़ाई का रीशी होता है वह साथ रीशी उच्छाथ यहाँ पांच होता है clear हुआ यहां तक कि single stroke letter क्या होता है कोई भी question है comment करके बता देना मैं उसको आपको reply क्या होता है तो चलिए अब बढ़ते हैं next type जो type number second था double stroke letter double stroke letter क्या होते हैं तो समझना द्यान से double stroke letter का जो दूसरा नाम होता है उसको आप समझ जाए Gothic letter का जाता है Gothic letter और हिंदी में भी Gothic बोलते है double stroke letter को जैसे देखो double stroke letter आपको समझ में नहीं आएगा बट अगर आपने Gothic letter जैसी पढ़ा तो यह आपके तमाग में आ जाएगा क्यों क्योंकि Gothic letter आपने कई जगह पढ़ा होगा Gothic letter आप जब computer में typing करते हो तो वहाँ पर जो font आते हैं तो एक font होता है कि नहीं होता Gothic ठीक है औ बोल्ड फॉर्म में आ जाता है तो यह होती है हमारी double stroke letter ठीक है तो double stroke letter ही क्या होता है Gothic letter होता है जब भी हम कोई भी letter double stroke में लिखेंगे तो उसकी पहंचान ही होगी कि वह आपको बोल्ड दिखाई पढ़ रहा होगा या फिर डार्ग दिखाई पढ़ रहा होगा उसकी thickness पर क्या होगा single stroke और जो मोटा लिखा हुआ होगा जिसकी thickness ज्यादा होगी वह आपको कैसा होगा double stroke होगा ठीक है यह और भी लिखा वह देख रहे हैं वहाँ पर यह कैसा है मोटा इसकी thickness ज्यादा है इस विएसे इसे हम क्या कहते है double stroke letter और इसका दूसरे नाम क्या होता है Gothic letter यह थोड़ा मोटा लेखा जाता है, क्योंकि यह गोथिक लेटर होता है, डवल स्टोक लेटर होता है, ठीके, सेकंड पॉइंट देखे, अब यह मोटा होने के पीछे रीजन यहाँ पर यह पतला था, रीजन क्या था? कि इसकी हाइड ज़्यादा थी हैं बट मोटा जादा कर देते हैं जैनल सी वात है वो कैसा हो जाएगा बोल्ड हो जाएगा या फिर उसकी थिकनेस क्या होगी बढ़ जाएगी तो वही देखिए यहां पर सेकंड पॉंट में लिखा है कि इसमें अच्छरों की मोटाई अच्छरों की उंचाई के एक अपॉन पांच से एक अपॉन दस है जैने कहने का मतलब यह है कि जो वृथ होता है बो कर देखिए होता है किसका विर्थ और हाइट का किसमें गारे लेटर किलेर को नहीं है आप देखते ही पेंचान लोगे कौन सा लेटर डबल स्टोक है कौन सा सिंगल स्टोक ठीक है अब मैंने देख कुछ important point लिखे हैं यहाँ पर यह आपके exam में पूछे गए हैं तीन चार point है आप अच्छे इसे इनको नोट कर लीजिए और समझ लीजिए इनका मतलब क्या है गोते हैं जब हमारे पाट डॉयंग सीट होती हैं tark rainbow सीटमें हम टाइटल के मारे में बनाते हैं टाइटल में सबसे पहले हमारा main title होता है ओ जो इस ड्रोइंग को बारे में बता रहा होता है ठीक है और main title हो गया और वो drawing seat की संक्या हो गई कि हमने कितनी drawing seat बनाई है एक बनाई है दो बनाई है तीन बनाई है चार बनाई है तो इन के बारे में हम जब भी लिखते हैं friends तो हम जो numbering करते हैं उस numbering की जो उंचाई होती है वो उंचाई या तो आप 8 mm रखो या 10 mm रखो या 12 या आठ से 12 mm के बीच में रखी जाती है ठीक है तो कुछ सब्सक्राइब से पूचे जाएगा कि जो title block होता है उसमें main title में या कोई alphabet या numerical या फिर alphabet या numbering हम लिखते हैं तो उसकी maximum उंचाई कितनी हो सकती है तो maximum उंचाई 12 mm हो सकती है किसकी main title की ठीक है ऐसे ही पूचे जाएगा कि title block में subtitle की जो लंबाई होगी subtitle अगर हम जो alphabet use कर रहे है subtitle को लिखने के लिए जिस alphabet का हम इस्तमाल कर रहे है उसकी maximum उंचाई कितनी रख सकते है उसकी maximum उंचाई 5 mm से 6 mm तक हम उसकी रख सकते है ठीक है तो यह होगा subtitle उसके बाद ऐसे dimension कि अगर हमें किसी भी अपनी ड्रॉंग सीट में dimension लिखनी है तो diamond से लिखने के लिए जो हम numbering का इस्तमाल करेंगे उसकी maximum height कितनी रखनी है तो उसकी maximum height हमें रखनी है 5 mm ठीक है ना ऐसी अगर हमें कोई scale बता नहीं है तो scale के लिए भी हम जिस lettering का है या फिर alphabet का use करेंगे उसकी maximum उंचाई हमें कितनी रखनी है 5 mm रखनी ठीक है तो यह था सारे का सारा lettering और numbering ठीक है जहां से आपके एक या दो question पूछे जाते हैं mainly यहीं से height और ratio से question आपके इसमें पूछे जाते हैं ठीक है तो इसके बाद यह तो topic आपका complete हो गया इसके बाद एक छोटा सा topic और बचा है dimensioning ठीक है वो मैं आपका next class में लोगा इस class में अभी नहीं ले रहा हूँ क्योंकि अभी मुझे थोड़ी आप से बात भी करनी है तो जो इसके बाद topic होगा dimensioning करने का तरीका क्या होता है वो आपकी next class जो class आएगी उसमें आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो अभी तक यह HB grade की pencil का प्रियोग होता है ठीक है important point डाल लीजी यह भी क्योंकि पूचा गया था तो मैंने आपर यह लिखाता कि जो आपका single stroke letter होते हैं उन single stroke letter को लिखने के लिए हम किस grade की pencil लेते हैं तो याद रखना है H और HB grade की pencil लेते हैं ठीक है अब यह grade क्या होती है सारी मैंने आ आप जाकर वहाँ पर देख सकते हो ठीक है तो जब याद यह point दमाग में note कर लेना आप के single stroke के लिए H और HB grade की pencil का इस्तमाल होता है ठीक है तो यह थी आज कि हमारी class कोई अगर doubt बचा हो तो आप comment करके बता सकते हो अब आते हैं मैं मुझे मुझे मुद्दा था कि हम class क्य कराना था उसके बाद हमें उसे questions कराने थे ठीक है आप लोग की दमाग में भी एक question आता हुआ कि sir question नहीं करा रहे हैं चैप्टर जो ठोरी है वो समझाते जा रहे हैं ठीक है तो ऐसा नहीं मेरे पास question सभी set रखें PDF बनाके भी रख लिए बट मुझे उनको कराने में दिक्क कर दिया रही है कि अगर मैं उसको recorded form में डाल दो दूना आपको समझ में आएगा और ना मुझे बढ़ाने में इंट्रेस्ट होगा क्योंकि मैं record को से कर रहा हूं बता है ये 50 questions को ठीक है अगर उसकी class हम live लेंगे तो उसका मज़ा अलगी होता है ठीक है और उसी के लिए इत पुराना desktop है ठीक है desktop पर क्या होता है कि जो live classes चलाने के लिए हमें software चाहिए अब मारा जो desktop है यह पुराना है अब इस पुराने desktop में वो software चलनी रहा है उसके लिए मैंने तीन चाह तीन से 5.000 रुपे खर्च कर दी उसमें बट वो फिर भी setup वहा पर नहीं बन पा रहा है desktop यानि कि हमें live class अगर चलानी है तो हमारे पस मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं laptop को प्राशिज कर सको तो जब तक laptop अमारे पास नहीं आ पयाता है तो live class लेना हमारे लिए भी coronavirus मुस्किल है बट इस तरीके से छास में आपके लिए regular लाते हो बट रेगुलर का ऐसा मतलब नहीं है कि रोज का आज क्लास मिल गई कल भी मिल जाए परसों मिल जाए एक दोदो दिन का गैफ हो सकता है क्योंकि इस क्लास को रिकॉर्ड करना एडिट करना जो आपका मैटेरियल उसको तयार करने में काफी जादा टाइम वेस्ट हो जाता है तो मैं रेगुलर क्लास ले पाऊंगा ये तो मैं कहीं नहीं सकता हूं बट क्लास आपकी रोज आती रहेंगी स्लेवस भी पूरा कंप्लीट कराऊंगा इंजिनियर रोंग बूरी होगी आपकी मैटामे नहीं आजाता है तब तक आपको इसी तरह कि से स्वेवस में ऐसे करके करा दोंगा उगा जल्दी से लैप्टॉप आजा है पैसे अ boxing बनते हैं मेरे अच्छी नियुक्त कर दिया है ऐसा कर दोर मैं सूचिये कर दिया है मैंने पहले भी आपको बताया कि जब तक आपका सेलेक्सिन नहीं होगा जब तक आपके हाथ में जॉइनिंग नहीं आएगी मैं आपको पढ़ाता रहूंगा हलांकि थोड़ा गैफ हो सकता है बीच में कि मेरी भी प्रॉब्लम है मैं अकेला हूं तो सारी चीज मुझे बहुत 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 अलगा थेंग्यू सो मच जय हिन जय बारत